लाल मिट्टी में होगा इंग्लैंड का टेस्ट, अंग्रेजों के खिलाफ रोहित ने तैयार किया प्लान, 2019 का लेंगे बदला। लगान वसूलने के लिए टीम में होगा बदलाव, टीम में Ashwin की होगी टीम इंडिया में वापसी, सूर्या पर लटकी है तलवार। कोहली ने शुरू की गेंदबाजी, रोहित ने लिया विराट टेस्ट, अब की बार इंडिया है बेस्ट। टीम इंडिया इस साल वर्ल्ड कप 2023 में जबरदस्त प्रदर्शन दिखा रही है, सबसे ज्यादा अंक हासिल किए हैं। कल साउथ अफ्रीका ने पीछा किया, वरना अंक तालिका में बिल्कुल श्रेष्ठ थे, यानी पांच मुकाबलों में से पांच मुकाबले जीते थे, सबको हराया था। न्यूजीलैंड हो या फिर जाके ऑस्ट्रेलिया, सबको मात दी थी, सबको बताया था भैया आप होंगे वर्ल्ड चैंपियन, आपकी चलती होगी बात साथ। लेकिन ये इंडिया है, या हमारी बल्ले बल्ले है। अब होगा मुकाबला इंग्लैंड से। इंग्लैंड के खिलाफ टीम इंडिया ने कई सारी रणनीति बनाई है, प्लेइंग 11 भी बदल डाली है। आपको बता दें 2019 में जब टीम इंडिया थोड़ी गड़बड़ाई थी तब इंग्लैंड ही वो टीम थी जिसने इंडिया को हराया था और उसके बाद सेमीफाइनल में उस हार के कह सकते हैं थोड़ा सा जो मनोबल डाउन था उसका खामियाजा टीम इंडिया को भुगतना पड़ा था। यहां पर उसका बदला लिया जाएगा, यहां पर उन्हें जिस तरह से हार मिल रही ना, उस हार पर एक और कीली लगाई जाएगी और उन्हें वर्ल्ड कप 2023 से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। बता दें कि वर्ल्ड कप का ये टीम इंडिया का छठा मुकाबला है, लखनऊ के इकाना स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मुकाबले के लिए टीम इंडिया काफी जोर से प्रैक्टिस कर रही है। विराट कोहली ने गेंदबाजी शुरू कर दी है। हम अक्सर देखते हैं कि विराट गेंदबाजी के लिए नहीं आते, लेकिन नेट्स में अब विराट कोहली जमकर गेंदबाजी कर रहे हैं, यानी उन्हें छठे गेंदबाज के तौर पर अब प्रयोग किया जाएगा। यानी इंग्लैंड के खिलाफ विराट कोहली गेंदबाजी करेंगे, बल्लेबाजी और बेहतरीन फील्डिंग, ये तीनों नजारे विराट कोहली करते हुए नजर आ सकते हैं। तो भैया प्लेइंग 11 क्या होगी? लखनऊ की पिच है, यहां पर स्पिन को खूब मदद मिलती है और लाल मिट्टी भी टीम इंडिया खेलेगी। यानी अब तक जो मुकाबले हुए थे वो लाल मिट्टी और काली मिट्टी की जो मिक्स वाली पिच थी उस पर हुए थे, वहां पर बल्ले से रन निकले थे। लेकिन अगर अब लाल मिट्टी में सिर्फ टीम इंडिया खेलेगी तो यानी रन कम बनेंगे, स्पिन ज्यादा होगी और मदद किसे मिलेगी, यानी स्पिनर्स को मदद मिलेगी। टीम इंडिया के में इस वक्त रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव मौजूद है, तीसरे स्पिनर की जरूरत है, यानी रविचंद्रन Ashwin की फिर से एक बार वापसी होगी। वो अपना आखिरी मुकाबला टीम इंडिया के लिए वर्ल्ड कप में खेले थे चेन्नई में, उसके बाद चार मुकाबलों में उन्हें आराम दिया गया था। पांचों मुकाबला जब टीम इंडिया खेलने उतरी थी वहां पर मोहम्मद शमी को मौका दिया गया था। क्या यहां पर शमी को बाहर किया जाएगा, रविचंद्रन Ashwin को अंदर लाया जाएगा या फिर Suryakumar यादव को बाहर किया जाएगा, सवाल सबके मन में है। तो आपको बता दें कि प्लेइंग 11 में सिर्फ एक बदलाव होगा, शार्दुल ठाकुर की एंट्री नहीं होगी, शमी हो सकता है बाहर जाए या फिर सिराज को बाहर करके रविचंद्रन Ashwin को अंदर लाया जाएगा। यह होगी टीम इंडिया की प्लेइंग 11। यानी टीम इंडिया के पास तीन स्पिनर्स होंगे, दो तेज गेंदबाज होंगे, जरूरत पड़ने पर विराट कोहली हाथ घुमाएंगे। अगर बात करें टॉस की, तो टॉस जीतकर कप्तान रोहित शर्मा को क्या करना चाहिए, तो आपको बता दें टॉस जीतकर सबसे पहले कप्तान रोहित शर्मा को गेंदबाजी करनी चाहिए। क्योंकि लखनऊ में आजकल ठंड बढ़ चुकी है और ठंड बढ़ने की वजह से काफी ज्यादा ओस हो जाती है, यानी दूसरी बार जब बल्लेबाजी के लिए खिलाड़ी उतरते हैं तो वहां पर उन्हें खूब मदद मिलती है, यानी कहें स्पिन होती नहीं है। फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या सूर्या को बाहर कर दिया जाएगा या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना, पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।